बच्चों, आज हम लोग अन्वालोप एवं केंद्रज के बारे में जानकारी लेंगे। Envelope and Evalutes, envelope एवं केंद्रज। बच्चों, हम इसके पहले आपको बीटा गामा फलन, बीटा गामा फंक्शन के बारे में पूरा क्वेश्चन कराया है, पूरा फार्मूला डिराइव कराया है प्यारे बच्चों, दोनों में रिलेशन बताया है। यदि आपने हमारा इसके पहले का वीडियो लेक्चर नहीं देखे हैं तो आप जरूर देखिएगा, ठीक है। और बाकी दो पेपर के लिए आप बीएम जेनेसिस चैनल, चैनल में बिल्कुल जाकर के देखिएगा, आप का Bsc second year का पूरा पेपर कंप्लीट हो जाएगा। और मैंने कहा था कि फरवरी एंड तक कोशिश करूंगा, है ना, कि पूरा कंप्लीट करूं, और इस पेपर को तो मैं कंप्लीट कर दूंगा और बाकी अदर पेपर को भी कोशिश रहेगा कि फरवरी मार्च दस तक कंप्लीट करूं, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास की शुरुआत करें। जल्दी आइए प्यारे बच्चों, देखते हैं आज की क्लास, आज की क्लास में आपको क्या मिलता है, ठीक है। तो चलिए <clears throat> शुरू करते हैं प्यारे बच्चों। देखिएगा, अन्वालोप एवं केंद्रज। <clears throat> अन्वालोप क्या होता है इसके बारे में जानकारी लेते हैं। देखिएगा, किसी वक्र परिवार का अन्वालोप वह वक्र होता है, ये देखिए, किसी वक्र परिवार का अन्वालोप वह अन्वाल है ना, वह वक्र होता है जो वक्र परिवार के प्रत्येक सदस्य को, है ना, प्रत्येक मेंबर को किसी ना किसी बिंदु पर टच करता है, स्पर्श करता है, और स्वयं वक्र परिवार के किसी ना किसी सदस्य द्वारा स्पर्श किया जाता है। हम इसी को क्या कहते हैं? अन्वालोप कहते हैं। क्या बोला? किसी वक्र परिवार का अन्वालोप वह वक्र होता है जो वक्र परिवार के प्रत्येक सदस्य को किसी ना किसी बिंदु पर स्पर्श करता है और स्वयं वक्र परिवार के किसी ना किसी सदस्य द्वारा स्पर्श किया जाता है, है ना। इसी को हम कहेंगे अन्वालोप। अब देखिए, ये अन्वालोप तो समझ गए, आपको अन्वालोप ज्ञात करना है तो कैसे ज्ञात करेंगे? अन्वालोप ज्ञात करने की विधि देखिए। आपको वक्र का परिवार दिया रहेगा, है ना, फैमिली आप कर्व दिए रहेंगे, जैसे कि जो भी दिया है x square plus y square is equal a square, आप उसको ट्रांसफर कीजिए, फंक्शन बनाइए, और बिना ट्रांसफर के भी आप वैसे ही रख सकते हैं। फंक्शन बन गया f x y alpha is equal zero, इसका मतलब होता है यहां एक्स भी है, वाई भी है और अल्फा भी है। अल्फा को बोलते हैं प्राचल, पैरामीटर।
यदि अल्फा नहीं दिया है तो कांस्टेंट दिया रहेगा, कांस्टेंट को हम ले लेंगे, अचर को ले लेंगे। यहां पर हम अल्फा के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे और आंशिक अवकलन करने के बाद ये जो दो इक्वेशन है, पहला ये वाला इक्वेशन और दूसरा ये वाला इक्वेशन, इन दोनों समीकरण को लेकर के हम अल्फा को यहां से हटाएंगे, अल्फा को क्या करेंगे, यहां से विलोपित करेंगे। जो भी प्राप्त होगा वही अनुवालोप का समीकरण होगा प्यारे बच्चों, अनुवालोप होगा। क्या कहा, ये जो दिया रहेगा उसका हम अल्फा के सापेक्ष जो भी पैरामीटर दिया है उसके सापेक्ष आंशिक अवकलन करोगे। यदि पैरामीटर नहीं दिया है तो अचर के सापेक्ष आंशिक अवकलन करोगे और उसके बाद इन दोनों से आप क्या करोगे, अल्फा को एलिमिनेट करोगे, अल्फा को हटाओगे, जो भी प्राप्त होगा हटने के बाद वही अनुवालोप का समीकरण होगा। हाँ Himanshu Nayak ji good evening, Omkarnath Kashyap ji good evening. चलिए आगे देखते हैं प्यारे बच्चों क्या है। तो देखिएगा अनुवालोप का समीकरण ज्ञात करना, जब वक्र परिवार का समीकरण प्राचल में द्विघात समीकरण है, देखिएगा द्विघात समीकरण, ध्यान देना, द्विघात मतलब समीकरण एक a alpha square plus b alpha plus c. तो बच्चों आपको मालूम है x square plus b x plus c is equal zero होता है, तो इसका विविक्त कर क्या लेते हो, b square minus four a c लेते हो कि नहीं लेते हो, डी। हमें यहां पर इसी विविक्त कर को लेना है, b square is b square minus four a c is equal zero या b square is equal four a c, इसको हल करोगे अनुवालोप प्राप्त होगा। तो ये दो विधि है, है ना। अब हम लोग यहां से इसका क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं, देखते हैं आज के क्लास में आपको क्या क्वेश्चन मिला है। ये देखिएगा बच्चों, चलिए शुरू करें। सरल रेखाओं के परिवार क्या दिया है भाई, y is equal m x plus a upon m का अनुवालोप ज्ञात कीजिए। अब यहां पर m क्या कर रहा है, यहां पर प्राचल को शो कर रहा है। M क्या है, प्राचल को शो कर रहा है प्यारे बच्चों, ठीक है। यहां पर लिख सकते हो जहां m प्राचल है, नहीं दिया है तो भी आप जानकारी रखें, प्राचल। सरल रेखाओं के परिवार y is equal m x plus a upon m का अनुवालोप ज्ञात करना है। चलो ज्ञात करते हैं, क्या दिया है आपको भाई, y is equal दिया है प्यारे बच्चों mx plus a upon m। मैंने कहा था कि यदि आपको यहां पर प्राचल जो दिया है, प्राचल नहीं दिया है तो अचर दिया है, उसके सापेक्ष आपको क्या करना है, आंशिक अवकलन करना है। या तो आप इसको फलन बना लीजिए एफ वाई एक्स वाई एम, या फिर डायरेक्ट अवकलन कर सकते हो। हम लोग क्या करने वाले हैं देखिएगा, समीकरण एक का एम के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर, ये देखिए एम के सापेक्ष क्या करेंगे, आंशिक अवकलन करेंगे। ये देखिएगा एम के सापेक्ष आंशिक अवकलन। चलो अब एम के सापेक्ष आंशिक अवकलन कर रहे हो तो एम का करोगे तो केवल एम का होगा, ठीक है ना। और यदि है ना किसी भी दूसरे का करोगे तो जो वेरिएबल का करते हैं उसी का होता है, बाकी सब अचर होता है। तो हम y के सापेक्ष करेंगे, जीरो हो गया, m ये हो गया वन, x कांस्टेंट है, a वन अपान m का minus one upon m square बच्चों। यानी आपने क्या पाया, ये देखो zero is equal x minus a upon m का, है ना, x minus a upon m square. अब इसको ट्रांसफर कीजिए, चलिए क्या मिला आपको, x is equal a upon m square और a is equal कितना हो गया भाई यहां पर, है ना, m स्क्वायर एक्स। इस ढंग से हम लोग क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। या m का मान निकाल लो ना, सीधा m का ही मान निकाल लो। चलो m स्क्वायर इज इक्वल कितना हो गया, a upon x. m is equal क्या हो गया भाई, हमको तो विलोपित करना है ना, m को हटाना है। चलो m का मान कहां रखेंगे, समीकरण एक में रखने पर रखते हैं। चलो ये देखिएगा, तो समीकरण एक क्या है आपके पास, ये देखिए m, m के जगह में रखिएगा <coughs> sorry, y square root a upon x into x plus a upon square root a upon x. चलो यहां से हम क्या करेंगे, इसको root a upon root x हुआ, इसको क्या आप root x into root x दो बार राइट कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। यहां पर हुआ, इसको मैं root a into root a write करूंगा इस ए को, और ये रूट ए नीचे हो गया और यहां से रूट एक्स ऊपर जाएगा। ये देखो, तो देखिए यदि हम यहां से कैंसिल करें और यहां से इसको कैंसिल करें तो फाइनली हमको यहां पर क्या मिलने वाला है देखिएगा, रूट ए एक्स प्लस कितना रूट ए एक्स। ये देखिए दोनों को मिला दिया, y इज इक्वल कितना हो गया टू रूट ए एक्स। देखो कहीं पर m दिख रहा है इसमें, आपने क्या पाया y is equal to root a x, m दिख रहा है क्या? बिल्कुल नहीं दिख रहा है प्यारे बच्चों। अब इसको क्या करो, वर्ग करो, तो वर्ग करने पर क्या मिल रहा है आपको, y स्क्वायर इज इक्वल कितना, ये देखिएगा फोर ए एक्स, ध्यान देना अब ये हमको यही क्या है, अनुवालोप है, अनुवालोप का समीकरण है। अब इसकी ज्यामिति व्याख्या कहें तो यह क्या है भाई, जो एक क्या है, परवलय है, इसकी ज्यामिति व्याख्या है यह, है ना, जो एक क्या है, परवलय है, पैराबोला है प्यारे बच्चों, ये इसकी ज्यामिति व्याख्या है। आपने देखा कि y square is equal four a x क्या है, एक पैराबोला का परवलय का समीकरण है, यही इसकी ज्यामिति व्याख्या है। तो बच्चों क्या किया, समझ में आया? आपने जो इक्वेशन दिया था उनमें से प्राचलिक यानी प्राचलिक जो है ना समी सॉरी प्राचलिक जो समीकरण है, है ना, यानी अचर है, प्राचलिक अचर है, पैरामीट्रिक कांस्टेंट है, उसको आपने क्या किया, हटाया। कैसे हटाया? आंशिक अवकलन किया उसके सापेक्ष, और उसके बाद वहां से दोनों को रिलेट करके हमने क्या किया, इक्वेट किया और m को यहां से हटा दिया, जिससे हमको y square is equal four x मिला, और यही अनुवालोप का समीकरण है, और यह अनुवालोप एक क्या है, परवलय है प्यारे बच्चों। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन आपको क्या मिलता है। ठीक है, देखिएगा, सरल रेखाओं के, हाँ, सरल रेखाओं के परिवार क्या दिया है भाई, y is equal दिया है आपको mx plus a m power कितना p। यहां पर भी m, m क्या है, प्राचल है, m क्या है, प्राचल है। तो ऐसा करते हैं, इस समीकरण को यहां भी हम क्या करेंगे, समीकरण एक का m के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर, चलिए करें, ये आंशिक अवकलन करेंगे तो भाई y का m के सापेक्ष आंशिक अवकलन क्या पाओगे, जीरो, m का हो गया वन, x अचर है a, और इसका हो गया p m, यह आ जाएगा p माइनस वन। ठीक है, अब यहां से हम इसको क्या करेंगे, ट्रांसफर करते हैं बच्चों, तो x इज इक्वल क्या आया, माइनस ए पी और m power p minus one. क्या हम इसको a p m power p और माइनस वन को नीचे रहे तो m हो जाएगा, और इसके लिए हमने क्या किया, ये देखो a p, a p sorry ए एम पावर पी, और बाकी को मैंने क्या किया, ट्रांसफर कर दिया बच्चों। ये देखिएगा एम एक्स अपान कितना हुआ, ये देखिए एम एक्स अपान कितना हो गया पी। बस इसी ढंग से काम करना है। चलो अब हम लोग क्या करेंगे, देखो यहां पर तो भाई हम m का मान निकाल नहीं पा रहे हैं, यदि m का मान यहां रखेंगे तो कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो कुछ सिस्टम ऐसे होते हैं कि इस मान को पहले रख करके वहां से हम लोग अलग टाइप का एलिमिनेट करते हैं। देखिएगा इसमें कैसे करने वाले हैं। ये देखो मैंने a पावर एम पी के वैल्यू रख दिया, समीकरण दो का मान, ये देखिए y is equal, ऐसा करो समीकरण दो का मान, दो का मान एक में रखने पर रखते हैं। चलो ये देखिएगा ये रख दिया मैंने, तो क्या हो जाएगा y is equal पहले से mx था और यहां से मैंने क्या पाया, mx अपान p पाया। अब इनको मैं एलसीएम लेता हूं, mx कॉमन निकाल करके एलसीएम लेता हूं तो क्या मिलेगा, p minus one upon p। इसको हम ट्रांसफर कर लेते इधर y is equal m x और ये p माइनस वन। अब इसको देखो यहां पर m में p है, है ना भाई, m में p है, तो इसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे, दोनों साइड में, इसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे, दोनों साइड में क्या लेकर के चलेंगे, पावर p, है ना, क्योंकि m पावर p लाना है। दोनों पक्षों में p घात लेने पर, दोनों पक्षों में p घात लेने पर, चलो ले लो, तो p घात लोगे तो y पावर p हुआ और p पावर p हुआ, m पावर p हुआ, x पावर p हुआ और ये p माइनस वन पावर कितना हो गया, p। ठीक है, अब यहां से हम लोग क्या करेंगे, देखो m पावर p हमारे पास कितना है, ध्यान दीजिएगा, इधर देखिएगा m पावर p, ठीक है ना, यहां से क्या आएगा, minus m x upon A P आएगा। चलो रखते हैं इसको, समीकरण एक से, सॉरी दो से, इसको एक मिनट बच्चों, हाँ अरे एक मिनट, हाँ दो से कितना आएगा, m power p is equal minus m x upon A P. चलो इसके जगह में रखते हैं तो क्या मिलने वाला है, देखो आपको मिलेगा y power p, p power p और m पावर p के जगह क्या रखिएगा, माइनस एम एक्स अपान कितना ए पी।
ठीक है, और इधर आपको मिला x पावर p और p माइनस वन पावर कितना p। ये देखिएगा, ये इतना आपने पा लिया, ठीक है। अब यहां पर हम लोग क्या करने वाले हैं, ये देखिएगा, ये जो p है, है ना, हम इसको इधर ट्रांसफर कर देते हैं, तो y पावर p और p पावर p प्लस वन। अब हमारे पास रिमेनिंग क्या हुआ, ये देखिएगा, mx अपान कितना हुआ a, और यहां पर हुआ x power p, p minus one power p। अब देखो mx अपान a क्या है आपके पास, कहीं पर है, तो mx का वैल्यू हम लोग रखेंगे p y minus p minus one. चलो रखो mx का वैल्यू रखो, कहां से, इसको कोई इक्वेशन दे देते हैं प्यारे बच्चों, एक मिनट ना, इसको अब इक्वेशन तो बढ़ा दिए हैं तो a दे देते हैं, है ना, समीकरण a, ठीक है ना। तो यहां से mx is equal y p upon p minus one हुआ समीकरण, हमको तो m हटाना है ना, एक से mx is equal yp upon yp upon p minus one. ये देखिए, इसको लेंगे तो yp upon p minus one, okay. बार बार डांस कर रहे हैं बच्चों। ये देखिएगा, अब रखो तो y power p, p power p plus one is equal minus, या a को इधर ले जाना चाहते हो तो ले जाओ, a को इधर ले गया मैं, mx के जगह क्या आ गया, yp upon p minus one x power p, p minus one power p। देखिए कहीं भी m दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा है। यही Envelopes है प्यारे बच्चों, यही Envelopes है। अब इसको थोड़ा सा सेट कर लेते हैं, ठीक है। तो किस ढंग से सेट किया जाए ये देखते हैं। चलो एक काम करो, यहां पर देखिएगा ए वाई पावर, इस y को इधर लाऊंगा तो p माइनस वन पाऊंगा, यहां पर p पावर p प्लस वन हुआ है ना, और ये देखिएगा इस p को भी हटाएंगे तो p पावर p आएगा, Is equal minus x power p हुआ, और p minus one को इसमें ले जाएंगे तो p minus one power ये आ जाएगा p minus one. ठीक है बच्चों, बस इस ढंग से इसको सेट कर लीजिएगा तो आपको मिल जाना है। ठीक है, तो ये आगे आप ट्रांसफर करो, आंसर पाओ p minus one p power p plus x power p p minus one और p minus one is equal कितना, जीरो। तो हमें ये envelopes मिला बच्चों, तो ये इस ढंग से काम करना है। तो मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। राहुल विश्वकर्मा जी, आशुतोष गुर्जर जी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ रितेश कोटले जी, हाँ बीच में पढ़ाई कर रहे हो तो समझ नहीं आ रहा है, क्या पढ़ाई कर रहे हैं भाई, और समझाएं कोटले जी। ये देखिए, चलिए कोटले जी देखिएगा, y is equal m x plus a power m है ना, a m power p है। आप ये देखो, आपको करना क्या है, आपको करना ये है, इस m को एलिमिनेट करना है यहां से। कौन है m? m है प्राचल। यहां पर अनुवालोप कौन कहलाता है भाई? प्राचल को हटाएंगे, जो बनेगा वही envelopes कहलाता है। इसके लिए हमने क्या किया, m के सापेक्ष अवकलन किया। ये देखो, तो समीकरण एक का m के सापेक्ष अवकलन करोगे जीरो पाओगे। ये देखो y के, है ना, y का जीरो, m का वन, x आया, a p m power p minus one, यहां तक आया। अब इसको ट्रांसफर करो तो x is equal minus a p m power p minus one, बिल्कुल यहां से मैंने m power minus one को मैं नीचे ले गया तो m हो गया, और इसको मैंने क्या किया, ट्रांसफर किया, तो मुझे ये मिला प्यारे बच्चों a power m p minus m x upon p. हमें ये जो दिख रहा है ना a power m p, इसको एलिमिनेट करना है पहले, तो minus m x upon p हुआ। अब क्या कीजिए, ये देखिए, अब क्या कीजिए, रखिएगा y is equal m x minus m p, मैंने m x को कॉमन निकाला और यहां पर एलसीएम ले लिया। देखिए ऐसा था, एलसीएम लिया तो p minus one upon p, इसके बाद इसको ट्रांसफर करो py is equal कितना m x p minus कितना वन। आया समझ में कोटले जी? दोनों पक्षों में p घात लेने पर आप लीजिए y power p, p power p is equal m power p। आपने क्या किया, p power लिया, घात लिया, यहां से हुआ m power p is equal minus m x upon a p. ये कहां से आया आपके पास, देखो समीकरण दो में m power p है, आपने इसको ट्रांसफर किया minus m x upon a p हुआ। अब इसका वैल्यू यहां सब्स्टिट्यूट करो बच्चों m power p के जगह में, तो आप पाइएगा y power p, p power p, m p, m, m power p के जगह में रखिए minus m x upon a p. Okay, x power p, p minus one power p. अब इसको मैंने सेट कर दिया, देखिए यहां से ये जो p है ना, इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके इधर ले गया, देखो p power p plus one कर दिया, तिर्यक गुना कर दिया, आपके पास आया minus m x upon a x power p, p minus one power p। अब वापस हम कहां गए, समीकरण नंबर ये देखिएगा ए, ये देखो समीकरण नंबर ए, इसको मैंने माना, तो समीकरण ए में देखिएगा आपके पास कितना है, yp is equal m x p minus one है। यहां से मैं एम एक्स निकाला तो मुझे मिला कितना, yp upon p minus one. इस एम एक्स के जगह में बिठा दिया, इस एम एक्स के जगह में बिठा दिया, रख दिया, आपको मिला yp upon p minus one. और यहां से a को भी इधर ट्रांसफर कर दिया। चलिए एक साथ कर दे, यहां पर नहीं करेंगे तो बाद में कर सकते हो, जैसा भी, चलो यहीं से कर देता हूं मैं। ए लो एम एक्स आया। अब जो भी आया इसमें देखिए m कहीं पर आपको दिख रहा है क्या, m नहीं दिख रहा है, इसका मतलब यही एनवेलोप का है ना, एनवेलोप है प्यारे बच्चों, यही एनवेलप है, याद रखिएगा। हमने प्राचल को एलिमिनेट कर दिया। आपका आंसर यही तक है, आपको सेट करना है तो आगे बढ़िए, अदरवाइज आपका एम यहां से फिनिश हुआ तो यही आंसर होगा। आया समझ में कोटले जी? चलिए बहुत बढ़िया, बस इसी ढंग से है ना, समझ में आ गया ना, बहुत अच्छा। आज तोर गुर्जर जी सबको समझ में आ गया ना? मतलब देखो क्या होता है, इन्वलो इन्वलप एनवेलोप जो होता है, केवल हमको प्राचल जो दिया रहेगा उसी को हटाना है, जो भी रिमेनिंग आएगा वही एनवेलोप का समीकरण होगा प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे का क्वेश्चन, ठीक है। ये देखो, ये आपको दिया है बच्चों, ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, याद रखिएगा, इसको अच्छे से कीजिएगा, समझते जाइए। देखो x cos alpha plus y sin alpha is equal L sin alpha, और ये हो गया cos अल्फा। यहां पर देखो अल्फा आपको प्राचल दिया है, दिया है, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले इसको इक्वेशन वन लेकर हम दोनों पक्षों को साइन अल्फा कॉस अल्फा से भाग देते हैं। चलो करते हैं, समीकरण एक के दोनों पक्षों को, ये देखिएगा, दोनों पक्षों को साइन अल्फा कॉस अल्फा से भाग देने पर, चलो भाग दे दीजिएगा, चलो दे दो, तो इसको कॉस अल्फा साइन अल्फा से भाग <laughs> दोगे, सॉरी बच्चों, क्या मिलेगा आपको भाई, कॉस अल्फा कैंसिल होगा, वन अपॉन साइन अल्फा आएगा, जिसको राइट करोगे कोसेक अल्फा।
यहां पर साइन अल्फा कैंसिल होगा, राइट करोगे क्या आएगा, सेक अल्फा इज इक्वल कितना, एल। अब हमारा उद्देश्य क्या होगा, यहां से अल्फा को हटाना। तो अल्फा कहां अकेले है क्या? अल्फा अकेले है नहीं, किसके साथ है? अल्फा जो है साइन अल्फा है, तो अल्फा तो ऐसी तो निकल नहीं सकता। यहां पर फेविकोल का मजबूत जोड़ है भाई, एंगल को बाहर निकाल सकते हो क्या? नहीं निकल सकता ना, एंगल में किसी का आप गुना कर सकते हो, अंदर जा, ले जा सकते हो भाई, निकलेगा तो साइन को लेके निकलेगा, यहां पर कास को लेके निकलेगा। इसलिए हमें साइन अल्फा कास अल्फा इन सबको एलिमिनेट करना होगा यदि अल्फा को करना है तो। तो चलिए हम लोग सबसे पहले ये प्राचल अल्फा दिया है, उसके रिस्पेक्ट में क्या करें, आंशिक अवकलन करें प्यारे बच्चों, आंशिक अवकलन करें। आइए देखें समीकरण दो का, देखिएगा समीकरण दो का अल्फा के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर कैसे करेंगे भाई, आंशिक अवकलन कीजिएगा तो क्या था आपके पास, x कांस्टेंट है, कोसेक अल्फा का अवकलन क्या होता है, minus cosec alpha cot alpha होता है प्यारे बच्चों, minus cosec alpha cot alpha होता है, हो गया। फिर प्लस सेकेंड हमारे पास y है और सेक अल्फा का क्या है, सेक अल्फा टेन अल्फा, ठीक है, और यहां पर L ये तो जीरो है भाई, कांस्टेंट अकेले हो तो जीरो, सिंपल। अब यहां से हम लोग क्या करते हैं बच्चों, ये माइनस है ना, ट्रांसफर करेंगे तो प्लस में ही रहेगा, ऐसा करते हैं cosec alpha cot alpha is equal y sec alpha tan alpha, इसको सेट कर लेते हैं। चलो मैंने इसको एक्स अपान वाई लिया और इधर इसको क्या किया, y सॉरी एक्स अपान वाई ले लिया, सेक अल्फा हो गया बच्चों, टेन अल्फा हो गया, अपान हो गया कोसेक अल्फा, और ये हो गया बच्चों काट अल्फा। एक्स अपान वाई आया, ए देखो सेक को उल्टा करो वन अपान कास होगा, कोसेक को उल्टा करो साइन होगा, टेन को रहने दो, काट को उल्टा करो टेन होगा। ये देखिए आया, तो sine alpha upon cos alpha क्या मिला प्यारे बच्चों, टेन अल्फा, और टेन अल्फा पहले से है और एक टेन अल्फा और नीचे से ऊपर गया है, तो कुल मिलाकर हमको यहां पर टेन अल्फा का होल क्यूब मिला, मिला कि नहीं मिला, और यहां पर एक्स अपान वाई मिला। क्या हम इसको ट्रांसफर करें तो x upon y to the power one by three. आया समझ में आशुतोष गुर्जर जी, है ना, रितेश जी, बिल्कुल आया होगा समझ में। बस इसी ढंग से काम करना है, ठीक। अब देखो आपका यहां पर उद्देश्य क्या है, ये देखो यहां से x cos alpha sine alpha sine alpha cos alpha है, इनको हटाना है, तो हम लोग एक काम करते हैं, इसको ना बच्चों ऐसे करो, साइन अल्फा कॉस अल्फा का मान निकाल लेते हैं। यहां से देखिए कैसे करेंगे। ये देखो क्या करोगे भाई, मान लेते हैं, ये देखो टेन लंब बटे आधार होता है, यदि हम पाइथागोरस लगाएं, ये देखिए यहां पर ध्यान देना एक सेकंड बच्चों, ये देखो लंब बटे आधार टेन अल्फा, ये अल्फा हो गया, लंब क्या हो गया भाई पावर वन बाई थ्री, आधार क्या हो गया वन बाई थ्री, और लंब का वर्ग धन कर्ण का वर्ग, तो x power two by three plus y power two by three. आया समझ में? ये कैसे आया समझ में आया? इसका वर्ग करो, इसका वर्ग करो, x power two by three पाओ, इसका वर्ग करो x power two by three पाओ, इतना आएगा। क्या कीजिए, हमको निकालना है साइन अल्फा। साइन अल्फा लंब बटे कर्ण, लंब हमारे पास x power one by three, कर्ण कितना आया two by three, y power two by three, और कास भी निकाल लो, ये आ गया y power one by three, x power two by three, y power two by three. अब भाई आपने साइन अल्फा कॉस अल्फा निकाल लिया, अब क्या करेंगे आप, समीकरण एक में वापस जाएंगे और अल्फा अकेले तो हटा नहीं सकते। मैंने कहा था कि अल्फा एंगल में बैठा है तो साथ में साइन अल्फा और कॉस अल्फा सब हटना है। चलिए साइन अल्फा और कॉस अल्फा का मान कहां रखिएगा समीकरण एक में, चलो रखो। साइन अल्फा और कॉस अल्फा का मान, एक मिनट बच्चों कैमरा बंद हो गया था, देखिएगा फिर से रिपीट कर देता हूं मैं। यहां पर sine alpha is equal x power one by three, देखो साइन अल्फा क्या होता है, लंबटे, लंबटे आधार, सॉरी लंबटे कर्ण, और कॉस अल्फा हो गया है ना लंबटे, साइन अल्फा लंबटे कर्ण, कॉस अल्फा आधार बटे कर्ण आ गया। इन दोनों का मान रखेंगे, बस इसी ढंग से आपको क्या करना है, फाइंड आउट करना है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। साइन अल्फा व कॉस अल्फा का मान कहां रखिएगा, समीकरण एक में रखने पर। चलो रख देते हैं। क्या था समीकरण एक आपके पास, ध्यान दीजिएगा, आपके पास समीकरण एक है x cos alpha y sine alpha, चलो रखो। X कॉस अल्फा का वैल्यू कितना है, y power one by three upon square root x power two by three plus y power two by three है, फिर प्लस वाई साइन अल्फा है तो y sorry x power one by three, ये देखिए बच्चों x power one by three square root x power two by three plus y power two by three. इधर है L sine alpha cos alpha, तो कास का वैल्यू रख दिया मैंने, ये देखिएगा, प्लस समीकरण एक में रखे, समझ में आ जाएगा पूरा।
अब यही प्राचलिक, सॉरी, यही अनुवालोप हो गया, लेकिन हम इसको और सेट करना चाहते हैं, इसकी ज्यामितीय, ज्यामिति व्याख्या करना चाहते हैं, तो आगे हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। यहां पर देखिए, आपने यहां पर देखा दोनों का एलसीएम x power one by three, यहां पर y x power one by three upon square root x power two by three y power two by three is equal L y power one by three x power one by three divided by, यहां पर क्या मिला प्यारे बच्चों, आपको मिला root x power two by three और यहां पर y power two by three और एक हमको मिला और x power two by three plus y power two by three. यहां तक समझ में आ गया होगा। अब इनमें से एक को कैंसिल करो ना, और यहां से मैं इसको तिर्यक गुना करूंगा, तो ऐसा करता हूं, इस पूरे को पावर वन बाई टू लेकर के राइट कर लेता हूं, तो x power two by three plus y power two by three और to the power one by two, यहां से, यहां से मैंने क्या किया, x power one by three और y power one by three common निकाल लिया। ये देखो बच्चों, यहां से x power one by three y power one by three common निकालोगे तो पहले में बचेगा टू बाई थ्री और दूसरे में बचेगा टू बाई थ्री। अब नहीं समझ में आ रहा है तो अंदर ले जाके इसको जोड़ करके देख लीजिएगा, one by three plus two by three one हुआ, यानी एक सौ हुआ, यहां पर वाई होगा। कहने का मतलब यह है, तो L y power one by three x power one by three. समझ में आया प्यारे बच्चों? अब ये दोनों कैंसिल हो जाएगा। यहां पर देखो वन बाई टू और यहां पर पावर वन, दोनों सेम सेम है भाई, x power two by three plus y power two by three और ये power one by two, x power two by three plus y power two by three power one. तो घातांक नियम से दोनों को जोड़ेंगे तो पाएंगे कितना, ये देखो बच्चों, x power two by three plus y power two by three और to the power one plus one by two मतलब three by two is equal L. हम क्या करते हैं, इसको है ना एल एच एस से आर एच एस में ले जाते हैं पावर को, तो ये आ जाएगा, उल्टा हो जाएगा, टू बाई थ्री हो जाएगा। तो ये आ गया अनुवालोप। अब देखो बच्चों, इस अनुवालोप को आपने पढ़ा होगा फर्स्ट ईयर में, ऐसा इक्वेशन आपने पढ़ा होगा प्यारे बच्चों, इसको कहते हैं एस्ट्राइड। इसको क्या कहते हैं, एस्ट्राइड। इसकी ज्यामिति व्याख्या है, है ना। ये एस्ट्राइड कैसे बनते हैं मालूम है ना, ये देखिए, ये इस ढंग से बनते हैं प्यारे बच्चों, ये ऐसा बनते हैं, है ना, और ये ऐसा, ये इक्वल होता है सब। ये ए जीरो, ये जीरो ए, ये जीरो माइनस ए, ये एस्ट्राइड है, ये माइनस ए जीरो, तो इस प्रकार होता है। तो यहां पर इसको देखने से पता चल रहा है ऐसी है। तो जो एक एस्ट्राइड जो एक स्ट्राइड का समीकरण है। तो बच्चों इसी ढंग से बनाना है। मुझे उम्मीद है, है ना, आपको समझ में आया होगा। और जो बच्चों को समझ में नहीं आया है डबल देखिएगा, हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। ठीक है, यही है अनुवालोप, यही है इन्वलप। ठीक है, हाँ मैकेनिक्स का भी बिल्कुल करेंगे बेटा, बिल्कुल टाइम नहीं मिला है। सना आदित्य जी, जैसे जैसे देखो फर्स्ट ईयर का तीन पेपर, सेकंड ईयर का तीन पेपर, फाइनल ईयर का भी है, तो जैसे जैसे टाइम मिल रहा है, ऐसे तो मैं सेकंड ईयर वालों को ज्यादा समय दे रहा हूं, है ना, मैंने सेकंड ईयर वालों को आप बीएम जेनेसिस में देखिएगा पूरा डलते जा रहा है। ठीक है सना आदित्य जी, धीरे धीरे होगा, बिल्कुल बहुत जल्दी कंप्लीट करेंगे। ठीक है ना, तो कितना भी हम कोशिश कर रहे हैं फिर भी क्योंकि लेट शुरू किए हैं प्यारे बच्चों, अभी तो हम समझिए नवंबर में शुरू किए हैं, तो मान के चलिए आने वाले समय में बहुत अच्छा हो जाएगा, है ना। आपके लिए फाइनल ईयर, फर्स्ट ईयर वालों के लिए सेकंड ईयर फाइनल ईयर, ट्वेल्थ वालों के लिए फर्स्ट ईयर, तो ये सब एक स्पेशल चैनल केवल बीएससी के लिए बना हुआ है। ठीक है प्यारे बच्चों, है ना। कौन सा बीएससी के लिए बना है भाई? बीएम जेनेसिस। और VIJAY SIR CLASSES में तो पूरा नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ सभी है, और आने वाले समय में उसमें पूरा इलेवन ट्वेल्थ है ना, और बीएससी का भी आएगा। ठीक है, तो बस हमारे साथ बने रहें, प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें। ठीक है प्यारे बच्चों, धन्यवाद, नमस्कार।